अब लो दोस्तों स्वागत आप पर इस नवे वीडियो में जिसमें आज हम देखने वाले जो बीएसी इसी कम्पोर साइंस होता है तो उसका फर्स्ट यहर का सिलाबस देखने वाले प्र टुरीस्ट इन्युर्सेटी बंगलोर में पढ़ रहे तो उसका जो बीएसी कम्पोर् चाइनल पर नहोंगे तो सबस्राइब जरूर करें क्योंकि एसे इंपर्मेटिव वीडियो आसान इंदी में मैं लाता रहता है और यह वीडियो जो लास्ट तक देखना था कि पूरी जो सब्जेक्ट यो उसकी लीस्ट आपको जो मिल सके तो चलिए वीडियो को शुरू करते सेंटर होता है जो सेंट ंसलगि जो आपको मैंतेमैटिक्स का पार्ट वन आपको पढ़ाया जाता है उसके प्रोग्राइमी अगर आपको पहले से को और नहीं आती तो कोई बात नहीं आ पर चालiro एकडम से जो coding मतलब C language चीखाया जागी तो आपको कोई दिक्कत वहाँ पर आगी नहीं आएगी उसका data structure आपको यहाँ पर सिखाया जाए जाए data structure क्या होता है QEU क्या जाता है types क्या होते उसके यह सब जो आपको first semester में पढ़ाया जाते उसका जो second semester होता है तो आपको second semester में आपको mathematics का part 2 सिखाया जाता है उसके बाद जो physics का part 2 होता है वह भी आपको यह पर सिखाया जाएगा उसके बाद engineering mechanics होता है तो यह भी आपको जो सिखाया जाएगा उसका बाद digital logic subject होता है यहाँ जो binary number system होता है आपको यहाँ पर सिखाया जाएगा उसका algorithm क्या होता है इसका use क्या होता है design कैसे होता है यह आपको यहाँ पर सिखाया जाएगा उसका computer organization and architecture होता है यह भी आपको यहाँ पर second semester में पढ़ाया जाएगा अगर आप जो BSC CS कर रहें क्रिस्ट उनिवर्सिटी बैंगलोर से तो यह सब देट आपको पढ़ने पढ़ते फर्स्ट यहर में BSC CS के तो अगर यह वीडियो अच्छा लागा होगा तो दूस्तों के साथ ज़रू शेयर कर देना और चैनल को भी सब्स्रेब कर देना और मिलते नेक्स्ट वीडियो में कर दो शेट से लागा होगा है